क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए EPFO का जो detailed industrial relation labour law का जो सीरीज चल रही है उसका पार्ट नंबर है छब्बीस। कुछ ही इसमें पार्ट बचे हुए हैं, जल्दी ये खत्म हो जाएगा, तो इसको बिल्कुल आप लोग जो है पूरा देख डालिएगा। ठीक, इसमें हम लोग देखेंगे पार्टनरशिप एक्ट से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें हैं बची हुई है, कैसे कैसे क्या रिलेशनशिप होता है पार्टनर्स के बीच में, माइनर का, ये सारी चीज़ें हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है इसको डायरेक्टली। ठीक, आगे बढ़ने से पहले आप लोग को बता दें कि EPFO का कंप्लीट Paid ग्रुप हमारा चल रहा है, यूपीएससी 2021 का भी कंप्लीट Paid ग्रुप चल रहा है। ये कंप्लीट क्यों है? क्योंकि इसमें टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज में आपका फुल लेंथ टेस्ट भी है, सेक्शनल टेस्ट भी है, वीकली टेस्ट भी है, साथ ही साथ स्टडी फॉर आपका स्टडी मटेरियल भी पूरा है। ठीक, स्टडी मटेरियल आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है, जितना भी चाहिए वो सारा कुछ इसमें दे रखा है। इसके अलावा कहीं भी कुछ भी देखने की जरूरत नहीं। डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप है जिसमें कि कंटिन्यूस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज आती है। आप लोग जितने भी डाउट्स पूछो, कुछ भी आपको पर्सनल गाइडेंस चाहिए, सब कुछ यहाँ पे दिया जाता है। अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero पे एट नाइन पे कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पर। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे राइट्स क्या है पार्टनर्स के, वो सब उन्होंने देख लिए थे। अब यहाँ पे चलते हैं कि रिलेशंस क्या होते हैं पार्टनर्स के आपके थर्ड पार्टीज से। ठीक, क्या जो है तीसरे पक्ष के भागीदारों से संबंध क्या होते हैं, ये हम लोग जान लेंगे पार्टनरशिप एक्ट 1932 के अंतर्गत। ठीक, सेक्शन 18 जो है आपका और 18 से 22 तक, इसमें इस पे बात करी गई है कि रिलेशनशिप क्या है पार्टनर्स के थर्ड पार्टी से। सेक्शन 18 क्या बोलता है, प्रिस्क्राइब करता है पार्टनर्स को। बताया गया है कि साझेदार व्यावसायिक मामलों के संचालन के उद्देश्य से फर्म के एक एजेंट या कारक है। ठीक, मतलब जो भी बिजनेस विजनेस हो रहा है उसके पर्पस के लिए जो है उसी के लिए बस बोलो उनका मेन उद्देश्य क्या है कि बिजनेस फर्म का करना है और उसी के हम लोग एजेंट है। जो भी मतलब आप काम करोगे, बिजनेस करोगे, तो उससे हम जो है उसके लिए कार्यरत रहेंगे, काम करेंगे, सब कुछ अपने कॉमन गोल के लिए, बिजनेस के लिए, ठीक, व्यापार के लिए। पार्टनरशिप जो बनाई है बिजनेस करने के लिए बनाई है, मेन चीज़ है ये। ठीक, इसके बाद क्या था, पार्टनर्स का act as a principal and agent. वो प्रिंसिपल भी होता है, एजेंट की तरह भी काम करता है। जब वो अपने लिए काम करते हैं, ठीक, अपने इंटरेस्ट के लिए, तो वो प्रिंसिपल की तरह काम करते हैं। और जब वो दूसरों इंटरेस्ट ऑफ अनदर पार्टनर, ठीक, मान लीजिए ए बी सी डी हैं, जब ये अपने लिए काम कर रहा है, मतलब पार्टनरशिप के अंतर्गत ही, तब ये प्रिंसिपल है, बाकी लोग जो है इसके इसके लिए एजेंट की तरह काम कर रहे हैं। दूसरे केस में क्या है कि ये वाला प्रिंसिपल हो गया और जो ए वाला जो है इसके लिए काम कर रहा है। ठीक, कभी मतलब कोई मैनेजमेंट देख रहा है, कोई ऑपरेशन देख रहा है, ये वाली चीज़ें हैं। तो अगर वहाँ स्टेटमेंट आ जाए कि जो पार्टनर्स होते हैं वो क्या प्रिंसिपल और एजेंट दोनों हो सकते हैं या फिर सिर्फ एक हो सकते हैं, तो दोनों ही हो सकते हैं। बस ये सिंपल है बात कि आपका एग्जाम में क्वेश्चन सही हो जाए।
वो he is not an agent for the dealing of the और the transaction between the partners themselves ठीक, अब ये एक चीज़ ये भी है यहाँ पे, वह स्वयं भागीदारों के बीच हो रहे लेन देन के दौरान एक एजेंट की भूमिका नहीं होते हैं। मतलब आप पूरी फर्म का जो बिजनेस हो रहा है उसके लिए तो है, लेकिन आपस में ए बी सी डी मान लीजिए जो फर्म जो पार्टनर्स हैं वो लोग आपस में कोई ट्रांजेक्शन कर रहे हैं उसके लिए नहीं एजेंट वेंट है। ठीक, फर्म के बिजनेस के लिए काम, मतलब एक कॉमन जो गोल है फर्म का बिजनेस करना वो ज़रूरी है। तब आप जब उसके लिए ए भी काम कर रहा है बी भी काम कर रहा है, तो कभी ए प्रिंसिपल है तो कभी बी प्रिंसिपल है, दूसरा वाला एजेंट हो गया, ये चीज़ है। ठीक, सेक्शन 19 क्या कहता है इसमें? सेक्शन 19 ये कहता है कि जो भी पार्टनर्स हैं वो जो भी काम करते हैं वो बिजनेस को मतलब फर्म को बांध के रखते हैं, ठीक है, और मतलब फर्म के लिए काम करते हैं और सभी लोग आपस में मिलके एक दूसरे के साथ काम करते हैं फर्म के लिए। ठीक, सेक्शन 20 क्या कह रहा है कि ये partner can make a contract to restrict और expand the implied authority of a partner. मतलब ए बी सी डी अगर कोई पार्टनर है तो ये उसमें आपका जो है अपना किसी उसमें कॉन्ट्रैक्ट में अनुबंध में ये कह सकते हैं कि भैया ए जो है वो ये फला फला काम से ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, सिंपल ये बात है। सेक्शन 21 का कहता है कि ये बताता है कि if any act is done by any partner in case of an emergency which a prudent man would do then such acts need to bind the firm. अगर मतलब कोई भी इमरजेंसी में काम किया गया किसी एक पार्टनर के द्वारा और वो मतलब वो एक्ट ऐसा नहीं था कि कोई भी पागल टाइप का आदमी कर रहा है, ऐसा एक्ट कर रहा है कि जो कोई भी एक विवेकपूर्ण व्यक्ति करता अगर आपातकाल आ जाती तो उस एक्ट के लिए पूरी फर्म जो है संगठित होकर उसका जो है उसको फॉलो करेगी, उसको मानेगी, ये वाली बात है। ठीक, दूसरा ये है कि मतलब इसमें ये इसलिए किया गया है कि पार्टनर्स ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी ए ने कुछ कहा और मान लो उससे लॉस हो गया तो उसके बाद बी सी डी जो है उसके ऊपर जुट गए कि तुमने गलत किया था, तो उस समय जब हुआ था तब ये सबकी सहमति थी, बाद में मतलब पलट नहीं सकते हैं बाकी लोग, मान लो ग्रुप बना लें, ये चीज़ है। सेक्शन 22 क्या कहता है that if any act is done by an any partner then it must be done in the name of the firm और in such manner which binds the firm. ठीक, कोई भी मतलब एक्ट अगर की कर रहा है, कोई भी जो है निर्दिष्ट किया गया, यदि कोई भी कार्य किसी साथी द्वारा किया जाता है तो उसे फर्म के नाम पर या ऐसे तरीके से किया जाना चाहिए जो फर्म को संगठित करता है। मतलब जो भी काम करेगा फर्म के लिए करेगा और उससे मतलब जो भी और जैसे भी करना है उसको, तो मतलब पर्सनल कैपेसिटी में नहीं होगा काम, ठीक है, उसको जो है आपका फर्म के नाम पे ही करना पड़ेगा। जैसे कहते हैं ना भैया कि अपने लेटर, फर्म के लेटर हेड पे ये काम कर दो, ठीक, मान लीजिए ए बी सी डी में से सी जो है पहुंच गया कुछ लेके, तो उनको उनसे अगर किसी थर्ड पार्टी से आके मिल रहा है तो थर्ड पार्टी से सी से कहेगी कि लेटर हेड पे काम करके दीजिए, आप जो भी आप बोल रहे हो इस पर लेटर हेड पे लिख के दो, तो ताकि ये लगे कि फर्म की तरफ से ये चीज़ आई है। ठीक, भागीदारों के कर्तव्य क्या है, ये एक नई चीज़ आ गई इसमें। रिलेशनशिप विद द पार्टीज, हम लोग पार्टनर्स समझ ली, थर्ड पार्टी से क्या होती है, अब ड्यूटी समझ लेते हैं भागीदारों के क्या क्या होती है। अब देखिए एक चीज़ समझना ये वैसे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जी, चाहे आपके अधिकार हो चाहे ड्यूटी हो, ये दोनों ही आपस में एक, एक दूसरे से जो है संबंधित हैं इनका। ठीक, अगर आपके सिर्फ आप सिर्फ राइट्स ही बोलते रहे और ड्यूटी अगर अपनी कुछ ना करें तो कोई आपके राइट की सुरक्षा कोई नहीं कर सकता।
ठीक, हर कोई अगर अपने राइट्स ही अधिकार ही मानता, माँगता रहे और कोई अपनी ड्यूटी ना करे तो क्या होगा? तो फिर तो कोई क्या राइट्स को बचाया सकता? नहीं बचाया सकता। ठीक, सबको अपनी ड्यूटी भी करनी चाहिए। ठीक, उसी तरीके से पार्टनर्स को भी जो है वो अपना जो है परफॉर्म करनी चाहिए ड्यूटी और उनके राइट्स भी तभी सुरक्षित रह सकते हैं। तो उनका जो एक क्या है, duty to act diligently, section बारह बी में दे रखा है, लगन के से कार्य करने का कर्तव्य या भागीदारों का कर्तव्य है कि वे उचित देख देखभाल और परिश्रम के साथ कार्य करें, क्योंकि उनके कार्यों से अन्य साथी भी प्रभावित होते हैं। मतलब ए बी सी डी जो भी पार्टनर्स हैं आपस में, वो एक दूसरे को समझते हुए और फिर मतलब ऐसे काम करें कि डिलीजेंट हो, मतलब ऐसा नहीं हो कि कभी कुछ आवेश में आके इमोशनल होकर कुछ भी काम कर दिया। If his wilful act अगर है, जैसे कि माल्या जी हैं, देखो विलफुल डिफॉल्टर हैं, भाग गए यहाँ से, तो उनके साथ में अगर कोई पार्टनर होता तो वो भी क्यों निपट जाए, ठीक, ये तो अपना यूके में जाके छुप गए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, उसको जो भी मतलब जो है ढंग से काम करना चाहिए। अब अगर विलफुल एक्ट जो है लॉस हो या इंजरी हो जाती है अदर पार्टनर्स को, he is entitled to pay compensation. अब जैसे इस वाले केस में क्या है, इसमें बी और सी थे या माल्या था, तो अगर इन इन लोगों ने कोई विलफुल डिफॉल्टर किया तो इन दोनों के ऊपर जो है बी और सी के ऊपर जो कार्रवाई जो कि जो भी नुकसान हुआ है उसकी भरपाई भी माल्या ही करेगा। ठीक, तो ये वाली बात है। इसके बाद क्या है, duty to indemnify fraud, section ten में धोखाधड़ी को रोकने के लिए कर्तव्य। ठीक, अब इसमें कहा गया है जब भी भागीदारों द्वारा कोई धोखाधड़ी की जाती है तो मतलब एक या एक से ज़्यादा, तो हर भागीदार हुए नुकसान के लिए फर्म की क्षतिपूर्ति करने के लिए उत्तरदायी हो, दायित्व होता है। ठीक, मतलब किसी एक ने कर दी वाली धोखाधड़ी तो उसको फर्म के जो, जो भी इतने पार्टनर हैं वो सब मिलके फर्म की तरफ से उसको जो है उसकी क्षतिपूर्ति करने की कोशिश करेंगे, इंडेमनीफाई करेंगे। ठीक, क्योंकि फर्म भागीदारों के गलत कार्यों के लिए उत्तरदायी होता है, इसलिए यदि धोखाधड़ी अन्य भागीदारों के लिए नुकसान का कारण बनती है तो वह नुकसान के लिए क्षतिपूर्ति करने के बाध्य होगा। यानी कि ए ने अगर नुकसान किया तो वो फिर आपस में मतलब बी और सी और डी को भी जो है नुकसान की जो भी क्षतिपूर्ति हो रही है उसको करेगा, मतलब उसको हर्जाना देगा इस तरीके से। ठीक, इसके बाद सेक्शन पंद्रह में क्या कहा जाता है, धारा पंद्रह में कि duty duty to use the firm property exclusively for for the purpose of the business. ठीक, अब देखो कई जैसे कि कोई प्रेमाइसेस है जहाँ पे फर्म ने अपना एड्रेस डाला हुआ है कि यहाँ पे काम करेंगे, तो अब उसमें अगर मान लीजिए सिलाई का काम होना था, टेलरिंग का काम होना था, तो वहीं होना चाहिए, उसको वहाँ पे होटल खोल लिया पता चला आपने, तो ये सब नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ जिस काम के लिए प्रॉपर्टी बनाई गई और जो भी डीड या फिर उसमें दे रखा था विलेख में, उसी के लिए ही काम होना चाहिए, बताया गया सेक्शन पंद्रह में। Duty to hand over personal gains, अगर मान लो कोई आपका जो है इसी में मतलब होटल बना लिया था और उसमें कमरे में रेंट वेंट दे के आप जो है आप लोग को पैसा मिल गया किसी एक व्यक्ति को, एक को मान लो, तो जो है वो सबको देगा, सबको बताएगा। सभी भागीदारों को समान लक्ष्य प्राप्त करने की दिशा में कार्य करना चाहिए। उन्हें अन्य पेशे में या किसी प्रतिस्पर्धी व्यापार का उपक्रम में संलग्न नहीं होना चाहिए। मतलब एयरटेल वाला मान लो वोडाफोन से आके मिल गया, एयरटेल के लिए काम कर रहा था पार्टनर और फिर उसका वोडाफोन से काम करने लगा, तो इस तरीके के जो है काम में उसका नहीं करना चाहिए, ये उसकी ड्यूटी है। अगर इस ऐसा काम कर रहा है उसको जो है कोई पर्सनल गेन्स हो रहे हैं, कुछ पैसे से या फिर कुछ हो रहे हैं from the conduct of business, they should hand over to all पर। अब उस, अगर ऐसा हो जाता है तो सभी पार्टनर्स को देना चाहिए उसको, ठीक। और जनरल ड्यूटी क्या है, सामान्य कर्तव्य क्या है, धारा नाइन में बताया गया है, it is a duty of all, सारे पार्टनर्स की ये ड्यूटी कर्तव्य है to make all the efforts to achieve a common goal. मान लीजिए टेलरिंग वाली दुकान थी तो उसका कॉमन गोल क्या है, अच्छे से अच्छे कपड़े बनाओ, अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाओ, ये वाली चीज़ है उस फर्म के लिए, ठीक। To render a true account and provide all the information, मतलब किसी से कुछ छुपाओ नहीं, जो कुछ भी है सब पार्टनर्स आपस में मिलजुल के रहो और सब लोग जो है कॉमन गोल के लिए काम करो, टेलरिंग की दुकान, टेलरिंग की जो फर्म है उसको आगे बढ़ाने के लिए काम करो, ठीक। अब इसमें यह भी बताया गया है कि when do rights and duties change. देखिए ये वाले जो मैं चीज़ बता रहा हूँ इसको देखते आना, सुनते आना, पढ़ते आना, क्योंकि इसी में से डायरेक्टली बीच में से कुछ क्वेश्चन पूछ लेगा तो आसानी से आप लोग कर लोगे, अगर नहीं सुना होगा तो नहीं कर पाओगे। When do rights and duties change, कब कर्तव्य अधिकार जो है बदल जाते हैं, जो एग्जिस्टिंग जो रिलेशनशिप है बिटवीन द पार्टनर्स वो मतलब एंड हो जाती है, या फिर उसमें जब भी उसमें उनके संविधान में चेंज हो जाता है, ठीक, फर्म्स के, तब जो है वहाँ पे जो भी ड्यूटी थी, राइट्स थे, वो सब उसमें चेंज हो जाएगा। जब वो फर्म के जो संविधान है, फर्म का संविधान, भारतीय संविधान नहीं है यहाँ पे, उसमें चेंज हो रहा है तो ठीक। और ये संविधान में चेंज कब हो सकता है, सेक्शन सत्रह के अंतर्गत हो सकता है, उसके लिए कारण बताए गए हैं। कारण क्या है कि कार्यकाल खत्म हो जाए, ठीक, टर्म बता दिया, मतलब पाँच साल के लिए था, उसके बाद खत्म हो गया वो। तो उसके बाद है एडिशनल बिजनेस कैरिंग, कोई और एक्स्ट्रा, मान लीजिए टेलरिंग की दुकान की बात थी और चला रहे हैं होटल, ठीक, तो उस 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 समय भी, भी क्या है कि इसमें चेंज हो सकता है, मतलब कारण आपका बन सकता है कि आपके फर्म के कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया जाए, उसमें राइट्स एंड ड्यूटीज चेंज की जाए, ठीक। कंपोजिशन ऑफ मेंबर जो है बदल जाए, कुछ कोई नया मेंबर आ जाए, कोई मेंबर रिटायर हो जाए, या कोई मेंबर जो है दिवंगत हो जाए, यानी कि मृत्यु हो जाए उसकी, ठीक। इसके बाद क्या ड्यूटी और राइट्स जो होते हैं पार्टनर के वो रिमेन रहते हैं same until there is any change, जब तक कोई चेंज नहीं होता तब तक उनकी ड्यूटीज जो भी पहले बताई गई हैं वो उसी अनुसार रहती हैं, ठीक। लेकिन such right and duties may vary और modified by creating a fresh agreement, fresh agreement बना के आप इसमें चेंज ला सकते हो, ये बात हो गई, ठीक। इसके बाद क्या है अगला हम लोग का कि माइनर का क्या है, नाबालिग की स्थिति क्या रहती है। तो अब देखो जो सेक्शन तीस है आपका पार्टनरशिप एक्ट उन्नीस सौ बत्तीस के अंतर्गत, इसमें लीगल प्रोविजन दिया गया है कि माइनर क्या होता है according to the section eighteen of the Indian contract act अठारह सौ बहत्तर। अब देखो सिंपल चीज़ है, इसमें सेक्शन तीस ये बता रहा है कि जो सेक्शन अट्ठारह है भारतीय अनुबंध एक्ट अठारह सौ बहत्तर वाला, ठीक, इसके अंतर्गत जो माइनर रिलेटेड बात है वो ये है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो अट्ठारह साल से नीचे है वो पार्टनरशिप में किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में अनुबंध में नहीं आ सकता है, ठीक।
ठीक है, मतलब अठारह साल से नीचे वाला कोई भी कॉन्ट्रैक्ट में नहीं आ सकता। लेकिन जो सेक्शन तीस है पार्टनरशिप एक्ट में, उसमें ये कहता है कि माइनर मान लो पार्टनर तो नहीं बन सकता है, लेकिन पार्टनरशिप से उभरने वाले कोई जो है बेनिफिट अगर हो रहे हों तो उसके लिए तो उसको मतलब भागीदार मतलब बनने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसको जो है कोई भी लाभ हो रहा है तो लाभ पाने के लिए भर्ती भर्ती कराया जा सकता है, ये चीज़ है। मान लीजिए कोई एक ए जो था ए बी सी डी में, तो ये सब पार्टनर्स के नाम है, एग्जाम्पल के तौर पर लेता हूँ मैं। तो इसके जो इसका जो बेटा था या फिर बेटी थी या जो भी है अठारह साल से नीचे थी, इसको ये जो है खुद तो पार्टनर नहीं बन रहा है, ठीक, ये मतलब ई है, ये खुद तो पार्टनर नहीं बन रहा, लेकिन कोई भी इस फर्म में काम करने से अभी इनकी डेथ हो गया जो भी है, तो बेनिफिट इसको मिलेगा, ठीक। और एक चीज़ और समझ लो, जो भी लाइबिलिटी या लॉस होगी वो उसके लिए जिम्मेदार नहीं होगा ये माइनर, ठीक है, ये चीज़ में बताई गई यहाँ पे, not liable for any losses और लाइबिलिटी, और उसमें कंसेंट होना चाहिए, माइनर को एडमिट किया जा सकता है पार्टनरशिप में ओनली विद द कंसेंट, मतलब सभी लोग अगर राजी हो जाएं तो नाबालिग को साझेदारी में प्रवेश किए दिया जा सकता है, ठीक। अच्छा, कौन से वेरियस राइट्स कौन से हैं जो माइनर को मिले हुए हैं? एक तो ये है कि भैया बुक ऑफ अकाउंट्स को उठा के देख सकता है, चेक कर सकता है, कितना शेयर पर प्रॉफिट वॉफिट का कैसे सा, साझा किया जाए वो देख सकता है, सू कर सकता है किसी एक किसी भी पार्टनर को, मान लीजिए कोई गलती निकली बुक्स में देखा तो उसको सू करने का आदत होनी चाहिए ना। सू मतलब वो कुत्ते वाला सू नहीं है जो कहते हैं ना शू, कुत्ता सू वाला नहीं है ये, शू है मतलब आपका कोर्ट में जाके, ठीक है, कि कोर्ट में जाके आप जो है केस कर दो किसी पार्टनर के ऊपर कि बेनिफिट और प्रॉफिट जो है शेयर नहीं मिला है, जैसा भी मिल जाए जो भी है। लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, मतलब पर्सनल एसेट को आप डिस्पोज ऑफ नहीं किया सकता है। अगर मान लीजिए कोई आ, कोई अपना जो फर्म थी, टेलरिंग वाली फर्म थी मान लो, तो उसके कुछ लोन वोन थे, उसको वापस करने के लिए माइनर की जो भी प्रॉपर्टी है उसको या फिर उसके कोई भी एसेट है उसको डिस्पोज ऑफ नहीं किया जाएगा, ये चीज़ है, ठीक। Minor has a right to become a partner on attaining the अठारह साल के बाद वो पार्टनर बन सकता है। लाइबिलिटीज़ क्या हैं आपकी माइनर की? A minor has a limited liability, ठीक, मतलब ये है कि वो बेनिफिट तो उसको मिलेगा, लेकिन उसका अगर लॉस वॉस के लिए जो है उसकी पर्सनल एसेट को हथिया कर बेच कर उनको उससे नहीं लो, हाँ, जो लोन वोन नहीं चुकाया जा सकता, ये चीज़ है। अगर माइनर ये डिक्लेयर कर दे कि इंसॉल्वेंट इंसॉल्वेंट हो गया, मतलब दिवालिया घोषित कर दिया जाए, तो his share will be kept in the possession of official liquidator. तो अगर दिवालिया अगर घोषित भी हो गया मान लीजिए माइनर, तो जो ऑफिशियल लिक्विडेटर यानी कि आधिकारिक परिसमापक समापक है जो, उसके पास में उसकी मतलब जो है जितनी भी उसकी एसेट एसेट है वो उसके पास रख दिया जाएगा, जो भी ज़मीन जो भी है, ठीक। और 18 साल के बाद जब वो डिसाइड कर सकता है कि वो पार्टनर बनता है कि नहीं बनता, और उसको साढ़े अठारह साल के होने से पहले पहले ये चीज़ बतानी होगी, अदरवाइज़ जो भी कंपनी वो टेलरिंग वाली दुकान की जो है फर्म की जो है जो भी लाइबिलिटीज़ थी वो सब उसके ऊपर ऑटोमेटिकली आ जाएंगी, ठीक। तो छः महीने अठारह साल से अठारह साल के होने के छः महीने के अंतर्गत उसे नोटिस देना होगा कि उसे पार्टनर बनना है कि नहीं बनना है, उसमें रूल्स एंड रेगुलेशन किस तरीके से लाइबिलिटी आएगी सब उसको जो है देख, देखना पड़ेगा, ठीक। When a minor partner becomes a major, अब जब भी माइनर जो पार्टनर है, जब भी एक नाबालिग साथी बालिग होकर वैक्स, वयस्क भागीदार बन जाता, मतलब पार्टनर बन जाता, तो वह तीसरे पक्ष के प्रति भागीदारों द्वारा किए गए सभी कृत्यों के लिए उत्तरदायी हो जाता है। मतलब जो भी, जब वो बालिग बन के पार्टनर बन गया तो जो भी लाइबिलिटी है फिर उसको वो लेनी पड़ेगी, सिंपल सीधी बात है ये, ठीक। इसके बाद क्या है कि if he decided to become a full time member partner then he will be considered as a normal partner and will take part of the conduct of the business. अगर फुल टाइम पार्टनर बन गया तो भाई फिर तो उसको सारा कुछ काम करना ही पड़ेगा जैसे बताया गया, ठीक। अच्छा, अब ये देयताएँ क्या हैं, ये लाइबिलिटीज़ क्या हैं पार्टनर्स की, माइनर्स की नहीं बात हो रही है अब यहाँ पे, ठीक। Liability of partner for the acts of the firm, ठीक। सेक्शन 25 में दे रखा है कि अब इसको सेक्शन 25 को भी कई बार रिवाइज करोगे तो आ जाएगा। फर्म के कृत्यों के लिए भागीदारों की देयता क्या है, 25 धारा बताएगा। All partner is jointly and severally liable for the act of the firm. कोई भी एक्ट फर्म के लिए सभी लोग काम करते हैं, पता है। अब उस फर्म से रिलेटेड मान लीजिए कुछ उसने लोन लिया नहीं वापस कर रहा है, तो बैंक जो है वो जाके ए बी सी डी जो थे हमारे जो पार्टनर्स उनमें से उठा के जो है या तो सब पर और या फिर किसी एक पे की, की मतलब मान लो सी की वजह से ज़्यादा वो हुआ है, ठीक, तो उन पर जो है लिखा हुआ ना सीवियरली लाइबल, मतलब कुछ पे जो है किसी पे गंभीर रूप से फर्मों के कर्तव्यों के लिए उत्तरदायी है, ठीक। तो उसके लिए जो है he is liable only for those act which are done at the time he is partner. अब जो भी मान लीजिए एक साल पहले कोई काम हुआ तब चार लोग पार्टनर थे तो सब पे लगेगा। अब एक साल के बाद जो है पार्टनर ए मान लो हट गया तो उसके ऊपर फिर वो लाइबिलिटी नहीं लगेगी। मतलब जब जब भी कोई लाइबिलिटी तभी होगी जब सारे पार्टनर थे तब उस फर्म से रिलेटेड, ठीक। Liability of a firm for the wrongful act of the partner. अब देखो लाइबिलिटी फर्म की जो लाइबिलिटी है वो किसी एक पार्टनर के जो है गलत काम करने से सेक्शन 26 में बोला गया है, तो उसमें क्या होगा किसी पार्टनर से तो ordinary course of its business या फिर बिजनेस करते हुए जो है किसी एक पार्टनर की वजह से जो है कुछ रॉन्गफुल एक्ट हो गया है, the consent of other partners और with the consent of the other partners and the firm is liable to the same extent as a partner, ठीक। तो अब देखो कोई किसी ए बी सी डी वाले में जो है क्या सिस्टम है कि इन्होंने कोई गलत काम कर दिया, ठीक, और सबकी सहमति थी, समझ गए, तो उस सहमति की वजह से क्या है कि जितना ये लाइबल है उतना ही पूरा फिर पूरी फर्म लाइबल हो गई, ठीक है, मतलब सबको जो है फिर उस, उसका गलत काम के लिए चुकता करना पड़ेगा, ये वाली बात है। सेक्शन बाईस, सॉरी सत्ताईस का कहता है liability of a firm for the misapplication by the partner, ठीक, साझेदारी द्वारा दुर दुरुपयोग के लिए फर्म की देयता। मान लीजिए कुछ लाख करोड़ रुपए या जो भी आए, ठीक, उन्होंने उसको जो उठा के कुछ दिखा दिया कि ये खर्चा हो गया वो खर्चा हो गया, और उसके बाद जो है या फिर अपने लिए यूज़ कर लिया किस तरीके, तो इस तरीके की चीज़ें जो है सेक्शन सत्ताईस में कहा जाता है कि फिर वो उसके लिए लाइबल हो जाएगा वो वाला पार्टनर सिर्फ, ठीक। तो यही कह रहा था कि any partner जो है acting as an agent receive the money उसको प्राप्त प्राप्त हुआ किसी थर्ड पार्टी से और उसको उसने मिस अप्लाई कर दिया, इधर उधर दिखा दिया, मिस अप्रोप्रिएट कर दिया by any of its partner, then the firm is liable to pay the loss suffered. अब देखो ये ए ने किया मान लो A B C D partners में से, लेकिन उन्होंने थर्ड पार्टी से मतलब बैंक से जो लिया था और वो पैसा लगा के उन्होंने गलत जगह लगा दिया, लिया था लोन टेलरिंग कॉटन का कपड़ा पहन खरीदने के लिए ताकि जो उसे शर्ट वर्ट बना सके, लेकिन उन्होंने कार खरीद ली। तो अब ये क्या है कि ये थर्ड पार्टी के लिए पूरी फर्म जो है वो हो जाएगी, ठीक, ये चीज़ यहाँ पे बता रहा है। अच्छा, अब जो फर्म होती है उसका रजिस्ट्रेशन कैसे होता है ये भी इसी में जान लेते हैं। पंजीकरण कैसे कराया जाएगा, ये सेक्शन अट्ठारह अट्ठावन में सॉरी दिया गया है। इसमें प्रक्रिया बताई गई है, प्रोसीजर बताया गया है कि कैसे कैसे जो है पार्टनरशिप फर्म का रजिस्ट्रेशन या फिर पंजीकरण क्या होगा। Making an application to the registrar, registrar जो होते हैं उनको आवेदन करना होता है, इसमें फ़ी बतानी होती है, पार्टनरशिप डीड देनी होती है रजिस्ट्रार को जिस एरिया में भी आप अपना बिजनेस चालू करने वाले हो वहाँ के लिए। और such a statement shall be signed by all the partner, सारे पार्टनर्स को साइन करेंगे। और इसमें क्या स्टेटमेंट कंटेंट कंटेंट क्या होना चाहिए, नाम होना चाहिए फर्म का, और क्या किस स्थान पर है, कोई अन्य स्थान जहाँ पे व्यापार किया जा रहा है। अच्छा, प्रमुख स्थान की बात हो रही है, ठीक। और सरदारी फर्म की अवधि कितना है, duration, name and address of all the partners, जितने भी हैं भागीदार उनके सबके नाम और पता, वह तारीख जिस पर प्रत्येक भागीदार फर्म में शामिल हुआ है, ये भी इसमें बताया जाएगा, तभी तो उसके ऊपर लाइबिलिटी उस हिसाब से लगाए जाएंगे ना। अब इसके बाद सत्यापित कराना है, इसको वेरीफाई कराना है, ईच पार्टनर है वो हैज़ the sign the statement. अब ये स्टेटमेंट सबने जिसने भी पार्टनर ने साइन किया उसको वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई क्या होगा, name of the firm shall not contain, इसमें मतलब ये कहा गया है कि किसी तरीके से आपको जो नेम हो है जो आप रख रहे हो अपने फर्म का, टेलरिंग दुकान का या जो भी है, वो उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप किसी क्राउन, सम्राट, राजा, रॉयल, एम्परर या फिर सरकार का, तो मतलब आप पता चला नाम रख दो भारत सरकार, भारत सरकार की टेलरिंग शॉप, ऐसा नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये वाली बात है, इसमें ये लगे कि भैया गवर्नमेंट ने इसको बनाया है। और सेक्शन उनसठ क्या बोलता है, रजिस्ट्रार जो है वो सेटिस्फाई हो जाता है सेक्शन अट्ठावन के अंतर्गत सारी चीज़ें अगर कर दी गई हैं तो उस फर्म को रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स में जो है जोड़ देगा और एक स्टेटमेंट अपना लिख देगा, कौन, रजिस्ट्रार, ठीक। अब देखिए non registration of partnership firms भी होता है, ठीक। आपका जो है पंजीकरण जो है गैर पंजीकरण सहायता नहीं। अब इंडिया में तो देखिए अगर कोई कंपलसरी नहीं है कि पार्टनरशिप को रजिस्टर किया जाए, उसके लिए कोई पेनल्टी वेल्टी भी नहीं लगेगी, ये जो बात है, ठीक, नॉन रजिस्ट्रेशन के लिए। लेकिन जो इंग्लिश लॉ है उसमें क्या होता है कि ये कंपलसरी है कि आप अपनी जो पार्टनरशिप फर्म है उसको पंजीकरण कराओ, नहीं तो जुर्माना लगेगा आपके ऊपर, और नॉन रजिस्ट्रेशन की वजह से कुछ सर्टेन डिसेबिलिटी भी हो सकती है आपको, आपकी फर्म को सेक्शन उनहत्तर के अंतर्गत, ठीक, सेक्शन उनहत्तर क्या बताता है कि गैर पंजीकरण का प्रभाव क्या क्या होगा, कि वही है कि मान लो आपने पंजीकरण जब कराया ही नहीं तो आपका क्या है, आप किसी सिविल कोर्ट में जा ही नहीं सकते हो कि पार्टनर्स ने ये कर दिया या फिर थर्ड पार्टी ने ये कर दिया या फिर थर्ड पार्टी जो है फर्म के ऊपर, पार्टनर के ऊपर चला जाए। सिविल कोर्ट में ये कोई भी चीज़ें जो हैं आप नहीं आ सकते हो। कोई भी अनुबंध का जो है उल्लंघन हो गया है तब भी आप नहीं सिविल कोर्ट रोड नहीं आ सकते हो। क्यों? क्योंकि मानी ही नहीं है। जो सरकार को पता ही नहीं है, आपने सरकार के पास जाके पंजीकरण कराया ही नहीं तो कैसे मान ले, तो उनके लिए तो नॉन एग्जिस्टेंस है, एग्जिस्टेंट है, ये वाली चीज़ है। पार्टनर जो है नो रिलीफ नहीं वो कर सकता, मुआवजे की राहत नहीं पा सकता है, और इसमें कोई भी एक्शन जो है पार्टी के अगेंस्ट नहीं लिया सकता है। ये सिंपल सीधी बात है इसमें, ठीक। एग्रीव पर्सन जो भी होगा वो सू नहीं कर सकता एक दूसरे को। पीड़ित व्यक्ति फर्मों या अन्य भागीदारों के खिलाफ मुकदमा नहीं दर, दर्ज कर सकता है। No action can be brought against the firm, firm के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो सकता है, पार्टनर के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो सकता है, चाहे वो डिजॉल्व हो जाए तो bring the suit for the realisation of the share in the firm's property, ठीक। और अगर फर्म मान लो डिजॉल्व हो जाए, ठीक, it can bring a suit for the realisation of its share in the firm's property, ठीक। मान लीजिए फर्म को आपने रजिस्टर पंजीकरण तो नहीं कराया था लेकिन ए बी सी डी ने, लेकिन फर्म जो है आपने जब वो टूटी तो उसका जो भी हिस्सेदारी आपकी थी उसके अनुसार जो है आपने मान लीजिए सौ रुपये की बिकी, डिज़ोल्व होके पैसा आया जो भी ज़मीन से या जो भी है उसके इंफ्रास्ट्रक्चर से, तो उसको जो है मुकदमा दायर कर सकते हो कि जाके आप ये कहो कि भैया हमको इतना पैसा इसमें दिलवा दो, इतना हमारा था भले ही पंजीकृत नहीं थी तो। Non registration do not affect the following, वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है, थर्ड पार्टी सूट फाइल कर सकता है फर्म के ऊपर, ठीक। और ठीक है, यही चीज़ ये ध्यान रख लेना, गैर अगर रजिस्ट्रेशन नहीं भी हुआ है तो थर्ड पार्टी जो है, जैसे मैंने शायद पहले उल्टा बोल दिया था, तो थर्ड पार्टी सूट नहीं कर सकता है। जो पार्टनर्स हैं वो थर्ड पार्टी को जो है सूट नहीं कर सकते हैं। पार्टनर जो आपस में ए बी सी डी हैं वो किसी और बैंक वैंक पे जाके सूट सू नहीं फॉल कर सकते हैं सूट कि इसने हमसे हमको हमसे पैसे लिए हमको वापस नहीं कर रहा, लेकिन थर्ड पार्टी पार्टनर के ऊपर कर सकता है। अब समझ में आ गई बात, ये चीज़ है, ठीक। इसके बाद क्या है कि आपका right of the partner और the firm to claim a relief set off the claim for the value does not exceed सौ रुपये। वह बहुत पुराना एक्ट है तो इसलिए सौ रुपये की बातें हो रही हैं यहाँ पे। यहाँ पे कह रहा है कि राइट ऑफ द पार्टनर या फिर फर्म का होता है कि वो रिलीफ उसको मिल सके, राहत मिल सके क्लेम पर, वैल्यू पर जो भी है, जो कि सौ रुपये ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो power of the official liquidator official assignee to release the property of insolvent partner and bring an legal action. जो अधिकारी परिसमापक जो हैं और जो भी आधिकारिक तौर पे हैं, दिवालिया हो गए भागीदार, ठीक, तो उनकी संपत्ति का जो है अधिकार देते हुए कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, ठीक। मतलब सरकार छोड़ती तो नहीं है, ये बात तो है। Partners right to claim for the realisation of his share in case of the dissolution of the firm, जो मैंने पहले भी बताया था, ठीक है। इस तरीके से आज का यहाँ पे पार्ट हमारा पार्ट नंबर छब्बीस ख़त्म हो जाता है और सत्ताईसवां हम लोग देखेंगे अगले उसमें, ठीक। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।